अगर आप टीचर बनना चाहते हैं और वो भी आप आर्मी पब्लिक स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं तो आप अपना ये ड्रीम पूरा कर सकते हैं, क्योंकि 2023 में आर्मी पब्लिक स्कूल से भी रिक्रूटमेंट्स निकली हैं जिसमें आप टीचिंग में अप्लाई कर सकते हैं। तो पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी तीनों ही जो हमारे पास लेवल होते हैं, तीनों ही लेवल में इनकी जो है रिक्रूटमेंट्स हैं। तो आपके जो भी सूटेबल क्राइटेरिया रहता है, ठीक है, क्वालिफिकेशन रहती है और जो लेवल रहता है उसके अकॉर्डिंग आप इनमें अप्लाई कर सकते हैं। full detail हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं, कब रजिस्ट्रेशन होगा, कब पेपर होगा, क्या सिलेबस आएगा, क्या क्या इसकी एलिजिबिलिटीज़ हैं। चलिए डिस्कस कर लेते हैं विद ऑफिशियल पीडीएफ। ये इनकी ऑफिशियल पीडीएफ है जिसमें मैंने डायरेक्ट अभी फिफ्थ पेज नंबर निकाला है। क्यों निकाला है? क्योंकि यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन के बारे में बताया हुआ है। हालांकि मैं थोड़ा लेट हूँ ये वीडियो बनाने में, पर बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी आपके साथ शेयर करने के लिए, इसलिए मैंने फिर भी सोचा कि मैं बना ही देती हूँ कि टेन जुलाई से लेकर के ये रजिस्ट्रेशन ओपन हो गए थे और टेन सितंबर तक आप कर सकते हैं, यानी कि अभी भी आपके पास टाइम है रजिस्टर करने के लिए। आज जो है वो ट्वेंटी एट अगस्त ही, ट्वेंटी एट जुलाई हुआ है। ट्वेंटी एट जुलाई के बाद अभी तो आपका अगस्त भी है, सितंबर है, तो आपके पास काफ़ी टाइम है फॉर्म फिल करने के लिए। टेन सितंबर तक आप जो है इसके फॉर्म फिल कर सकते हो। बीस सितंबर को आपको जो है इसका एडमिट कार्ड मिल जाएगा पेपर के लिए, और एग्ज़ाम जो होगा वो तीस सितंबर और एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस को होगा। उसके बाद तेईस अक्टूबर को आपका रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो ये तो बिल्कुल बेसिक सी इन्फॉर्मेशन थी। अब मैं और थोड़ा डिटेल में इसके साथ डिस्कस कर लेती हूँ कि ये जो टेस्ट है हमारा, इसमें एक्चुअली क्या एलिजिबिलिटी रहती है वो सब मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस कर लेती हूँ। देखिए यहाँ पे हमारे पास इन्होंने लिखा है कि इसका पहले ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होता है, जो अभी बात की थी हमने, तीस सितंबर या एक अक्टूबर को होगा, ठीक है। तो जो भी इसके अंदर अप्लाई करते हैं उनको जो है एक स्कोर कार्ड मिलेगा which which shall be valid for life, जो हमेशा के लिए वैलिड हो जाता है। आपको एक बार उसको जो है क्लियर करना है, जिस तरीके से आपका सी टेट होता है वैसे ही आपको एक बार क्लियर करना है। एक बार क्लियर करने के बाद जो है आपके लिए वो हमेशा के लिए वैलिड हो जाएगा, ठीक है। Passing online screening test is henceforth not mandatory for appearing for the interview, ठीक है। फिर उसके बाद जो है वो मैंडेटरी नहीं रहता है इंटरव्यूज़ वगैरह के लिए, ठीक है। आपको वो भी सारी चीज़ें क्लियर करनी पड़ेगी, आपकी इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू आपको क्लियर करना होगा टेस्ट होने के बाद, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ये भी मेंशन किया हुआ है इंटरव्यू कब वगैरह होगा, वो सब बाकी बाद की बातें हैं, पहले आपको टेस्ट क्लियर करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है कि क्या क्या इसकी एलिजिबिलिटी है, क्वालिफिकेशन क्या है। देखिए क्वालिफिकेशन अगर हम बात करें पोस्ट ग्रेजुएशन की तो पीजीटी में आपका जो है वो फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट होना चाहिए और आपकी बीएड हो और बीएड में भी फिफ्टी परसेंट हो।
टीजीटी और पीआरटी में ग्रेजुएशन में 50 परसेंट होना चाहिए, लेकिन टीजीटी में बीएड में आपका 50 परसेंट हो और जो आपकी पीआरटी है उसमें डीएलएड और या बीएलएड अपनी कर रखी है तब आपकी 50 परसेंट हो। लेकिन इसमें एक और अच्छी बात यह है कि आप बीएड अगर आप हैं और फिर भी आप पीआरटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, उसके लिए आप एलिजिबल हैं। तो क्वालिफिकेशन तो आपकी बहुत सिंपल सी है, ठीक है, जो बिल्कुल बेसिक होती हैं उसके अकॉर्डिंग ही इन्होंने क्वालिफिकेशन रखी है। सीटेट होना कोई ज़रूरी नहीं है, इज़ नॉट मैंडेटरी, क्योंकि यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि आपका जो स्कोर कार्ड मिलेगा उसी के बेस पर जो है ये आपको चूज़ करने वाले हैं। Experience, age and experience criteria यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। ये तो एक तो स्पेशल होता है कि आर्मी स्पाउसेस के लिए होता है, अगर किसी कोई मेल जो है वहाँ पर है तो उसकी वाइफ के लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, और अगर कोई फीमेल है तो उसके हस्बैंड के लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तो उनके लिए एज क्राइटेरिया दिया हुआ है, लेकिन हम अगर अदर कैटेगरीज में आते हैं तो उनके लिए अलग क्राइटेरिया दिया हुआ है कि बिलो फोर्टी है तो फ्रेश कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, और बिलो फिफ्टी सेवन जो है फाइव ईयर्स एक्सपीरियंस होना चाहिए तब आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारे पास रहा। डेट मैंने आपको बताई दी टेस्ट की, तीस सितंबर या एक अक्टूबर हो सकता है। एग्जाम सेंटर आपका कहीं पर भी आ सकता है, लेकिन मोस्टली आपके ही डिस्ट्रिक्ट में आ जाता है, उसकी आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। 200 नंबर का ये पेपर होगा, ठीक है, और सबका एक एक पेपर ही होता है, और नेगेटिव मार्किंग भी इसने लिखी है कि वन फोर्थ जो है अगर गलत होता है कोई क्वेश्चन तो उसका वन फोर्थ आपका डिडक्ट भी होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है फाइनल स्कोर कार्ड आपको मिल जाएगा, वो हंड्रेड रुपीज़ दे करके आप उस स्पेसिफिक स्कोर कार्ड को जो है डाउनलोड कर सकते हैं, ले सकते हैं, ठीक है। रजिस्ट्रेशन की हम बात कर ही चुके हैं, ये सब मैं आपसे डिस्कस कर चुकी हूँ। अब चलिए सीधा चलते हैं एलिजिबिलिटी पे। एलिजिबिलिटी आपको अलग-अलग यहाँ पे मेंशन की हुई है, आपको पीजीटी के लिए, टीजीटी के लिए और पीआरटी के लिए। तो उससे पहले ये जो है लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स जो है उन्होंने लिखे हुए हैं, क्लासिफिकेशन की हुई है यहाँ पे जो पीजीटी के लिए ह्यूमैनिटीज़ है, साइंस स्ट्रीम है, कॉमर्स स्ट्रीम है, ठीक है, उसमें सारे सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं, कहाँ कहाँ पे रिक्रूटमेंट है, और जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं इन ऑल थ्री स्ट्रीम्स ये भी उन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं। इंग्लिश है, इकोनॉमिक्स है, कंप्यूटर साइंस है और सब, ठीक है। इसमें से आप देख लीजिएगा आपको किस भी फील्ड में अप्लाई करना है। यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए ये पूरी जो है डिटेल दी हुई है कि क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, ठीक है। Essential and other qualification less PGT, PGT education, physical education, जो भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है आप एक बार उसको गो थ्रू कर लीजिएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल madhukipathshala पर मैं ये पीडीएफ आपको अपलोड करा दूंगी, ठीक है। चलिए उसके बाद टीजीटी के, पीजीटी के कंप्यूटर के लिए अलग से इन्होंने मेंशन किया हुआ है, ठीक है, इंफॉर्मेटिक्स, इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस के लिए किया हुआ है। देन पीजीटी फिजिकल एजुकेशन के लिए डाल दिया। देन आता है हमारे पास टीजीटी के लिए, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए हमारे पास क्या है कि आपको एक तो जो है बैचलर्स होना चाहिए फिफ्टी परसेंट के साथ, फिर उसके साथ बीएड होना चाहिए, ठीक है। सीटेट अगर है तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो भी ये जो है फ्रेशर्स को चांस देते हैं। फिजिकल एजुकेशन में जो इन्होंने मेंशन किया है कि यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है आपका बीएड होना, ठीक है।
फिर प्राइमरी टीचर्स के लिए दिया हुआ है, प्राइमरी टीचर जो है वो बी एल एड या फिर डी एल एड किए हुए हैं या बी एड ही किए हुए हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। ये मैं आपसे सारा डिस्कस कर चुकी हूँ। चलिए अब बात करते हैं इसके पेपर की। पेपर कैसे होगा, देखो तीन घंटे का पेपर होगा, इसके अंदर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे और 200 नंबर, दो सौ क्वेश्चंस आएंगे आपके टोटल, ठीक है। सेक्शन ए में क्या होगा, बेसिक जीके और करंट अफेयर्स होंगे, टेन क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, सीरियल वन टू टेन ही होता है नॉर्मली। नेशनल लेवल के करंट अफेयर्स आते हैं, इंटरनेशनल इवेंट्स के आते हैं और ग्लोबल लेवल के आते हैं। तो इसमें एक से चार, पाँच से आठ, नौ से दस, यानी इनको इस तरीके से ये सीरीज़ भी दी हुई है कि इतने नंबर जो हैं एक से चार में आपके नेशनल लेवल करंट अफेयर आएगा, पाँच से आठ में ये आएगा और नौ से दस में आपका ग्लोबल लेवल आएगा, ठीक है। अगर सेक्शन बी की बात करें तो pedagogy, curriculum and education policy matter करती है यहाँ पे, ठीक है। पेडागोजी और ये सब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, प्रिपेरेटरी स्टेज पे ग्यारह से अठारह, आठ क्वेश्चन आएंगे, मतलब आपके चाइल्ड साइकोलॉजी के लिए जो है उन्नीस से बाईस आपके फिर से छः क्वेश्चन हो, चार क्वेश्चन हो गए, sorry. R T E N E P two thousand twenty, N C F two thousand five, ये जितने भी आपको टॉपिक दिए हुए हैं इनके ऊपर आपको तेईस से तीस क्वेश्चन मिलने वाले हैं। सेक्शन सी में एकेडमिक प्रोफिशिएंसी है जिसमें भी आप दे रहे हैं, जैसे साइंस के लिए अगर आप दे रहे हैं तो इकतीस से अस्सी क्वेश्चन आपके जो हैं क्या मिलेंगे, साइंस के लिए मिलेंगे, सोशल स्टडीज़ के लिए इक्यासी से एक सौ बीस मिलेंगे, मैथमेटिक्स के लिए इतने मिलेंगे, इंग्लिश के लिए इतने और हिंदी के लिए इतने, ठीक है। सेक्शन सी जो है यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। अब यहाँ पे ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट फिर ये किसके लिए आ गया, टी जी टीज़ के लिए, वो किसके लिए था, पी आर टी के लिए था, क्योंकि इसमें हमारे पास सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूड हो जाते हैं, साइंस भी है, ठीक है, सोशल स्टडीज़ भी, मैथमेटिक्स भी, इंग्लिश भी और हिंदी भी, पांच सब्जेक्ट इसके अंदर आएंगे क्योंकि आप पीआरटी के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपको ऑलराउंडर होना ज़रूरी है। यहाँ पे आपका टीजीटी के लिए आया हुआ है, सेम आपका पैटर्न रहेगा इसके अंदर भी, ठीक है। बस आपका जो सेक्शन सी है उसमें आपको थोड़ा चेंजेस मिलेंगे, इसमें सब्जेक्ट नॉलेज जो है वो मिल जाएगी आपको, moderate moderate subject knowledge based on this, यानी कि ये तो हमारे पास सिक्स टू टेन स्टैंडर्ड दी हुई है, एन सी ई आर टी बुक्स की भी लिखी हुई है इन्होंने। सेवेंटी क्वेश्चंस मिलेंगे, फिर फोर्टी क्वेश्चंस मिलेंगे, हायर सब्जेक्ट नॉलेज के मिलेंगे आपको फिर, ठीक है, और उसके बाद proficient level of subject knowledge मिलेंगे, यानी कि उसका लेवल थोड़ा डिफिकल्ट होता चला जाएगा, उसके अकॉर्डिंग है आपके सब्जेक्ट से ही related thirty one to two hundred questions, यानी कि आपका सब्जेक्ट आपको यहाँ पे पास करवा सकता है और वो ही सिलेक्शन दिलवा सकता है। देन अगेन फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए वही फिर सेम हमारे पास क्राइटेरिया रहता है। देखिए तीस के बाद के क्वेश्चन जो हैं वो सारे आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होंगे। तो ये हमारे पास है पूरा का पूरा डिटेल आपके आर्मी पब्लिक स्कूल में एडमिशन आपका रिक्रूटमेंट पाने के लिए। आपका एडमिशन तो हम ऐसे नहीं कहेंगे, ठीक है, जॉब पाने के लिए मैं आपसे बात कर रही हूँ। और ये जो है यहाँ पे सेंटर्स दिए हुए हैं, इनमें से कोई भी एग्जामिनेशन सेंटर आपका आ सकता है। तो ये थी आपके लिए इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आप बनना चाहते हैं आर्मी पब्लिक स्कूल में टीचर तो आपको इतनी मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। और इसमें भी अगर आपको लगता है कि आप इसमें डिज़र्व करते हैं, आप इतनी मेहनत कर सकते हैं, तो आप अपनी कोशिश को जारी रखिएगा। हमारी तरफ से जो भी बच्चे अप्लाई करने वाले हैं उनको all the very best. Thank you very much for being with us.